दोस्तों, ये बात तो आपको पता है कि दुनिया में सबसे अधिक हथियार इंपोर्ट करता है भारत, लेकिन क्या आपको पता है भारत के बाद नंबर किसका आता है? दूसरे नंबर पर है Saudi Arabia और तीसरे नंबर पे है Qatar. अरे भैया जी, ये तिल बराबर देश है, लेकिन हथियारों के इंपोर्ट के मामले में ये दुनिया के तीसरे सबसे बड़े देश हैं भाई साहब। अब भैया ये खाड़ी है, ये अखाड़ा बना रहता है हमेशा, युद्ध चलते रहते हैं तो Qatar को हथियार लगेंगे। अभी ये हथियार खरीदते हैं America से, इटली से, फ्रांस से। अब भैया जी वो तो सस्ते हथियार देने से रहे, America तो भैया छील देता है। आप भैया जी किसी को मत देखो, यूक्रेन को देख लो, वो तो भैया जी दुनिया में हथियार एक्सपोर्ट करने के लिए जाने जाते थे। पॉइंट यह है कि यूक्रेन को रातों रात एक्सपोर्टर से इंपोर्टर में तब्दील कर दिया America ने। तो America भैया जी किसी का सगा नहीं है, वो सबका खून चूस लेता है। अभी भैया इजराइल का चूस रहा है। तो America की ये जो पिशाच की प्रवृत्ति है उससे परिचित है Qatar, तो बड़े परेशान हो रहे हैं। और Modi साहब को इन्होंने फोन किए थे कि भैया जी बड़े परेशान हैं, बहुत खर्चा हो रहा है। ये बात सही है कि कच्चा तेल फ्री का है, निकालो और बेचो, लेकिन हमें भैया सस्ते में अगर ज्यादा हथियार मिले तो भैया जी किसे बुरा लगता है बताओ आप। तो भैया जी Qatar का और भारत का डिफेंस कोऑपरेशन ऑलरेडी चल रहा है। मनमोहन सिंह साहब ने आधारशिला रखी थी, Modi साहब ने इमारत खड़ी कर दी थी उसके ऊपर। इनको भैया जी भारत से हथियार चाहिए, भारत से डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग करवाना है अपने देश में। जबकि भैया जी इनकी भारत से अपेक्षाएं तो बहुत बड़ी बड़ी हैं, लेकिन असलियत इनकी ये है कि इन्होंने भारतीय नौसैनिकों को मृत्यु दंड की सजा दी है। इसलिए भाई साहब Modi साहब से हमारा आग्रह है कि जब तक भारतीय नौसैनिकों को बाइज्जत बरी नहीं किया जाता है तब तक सभी प्रकार के डिफेंस कोऑपरेशन, मैरीटाइम कोऑपरेशन के ऊपर फुल स्टॉप लगा रहना चाहिए। ये भैया जी मदद करने लायक देश नहीं है, किसे हथियार देंगे, इनके साथ ज्वाइंट मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, कल भैया जी हमारी कंपनियों को पकड़ लेंगे। तो एक बार ये मामला सुलझ जाए और भैया जी जयशंकर साहेब हैं सुलझा लेंगे, उसके बाद हमारा Modi साहब से आग्रह है कि भैया जी फिर आप खुला अपने ऊपर Qatar की निर्भरता बढ़ाइए। अरे भाई साहब, निर्भरता शोषण को जन्म देती है। कई लोग हमें गरिया रहे थे कि भैया इस्लामिक देशों पर भरोसा नहीं करो, ये जो है धोखा देते हैं। बात सही है, ये धोखा देते हैं, लेकिन इनको भी अपना स्वार्थ तो समझ में आता है। अगर स्वार्थ समझ में ना आता तो अभी भाई साहब सऊदी अरब, Qatar और ईरान जैसे बड़े-बड़े देश इजराइल से लोहा क्यों नहीं ले रहे हैं गाजा की तरफ से?
पॉइंट यह है भैया जी, बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। भारत ने भैया जी पूरी दुनिया से दुश्मनी नहीं लेनी है। हमारे भैया जी ऑलरेडी बहुत दुश्मन है पड़ोस में, इसलिए Qatar हुआ, सऊदी अरब हुआ, ईरान हुआ, सबसे भैया जी मिलजुल के चलना है, तभी हम अपने मुख्य दुश्मनों से सीधा मुकाबला कर पाएंगे। और दोस्तों Share Market में चल रही है डिस्काउंट की सेल, लेकिन उसका लाभ उठाने के लिए आपको सीखना पड़ेगी टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की दो दो कलाएं। किंतु उसके पहले ध्यान दीजिएगा, 1 जनवरी 2024 से हमारे चारों Atmanirbhar investor futures and options course की फीस डबल डबल होने जा रही है, इसलिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अपना पसंदीदा Atmanirbhar investor futures and option course अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।